नमस्ते दोस्तों, 7th Sense के इस यूट्यूब चैनल में मैं विकास Bopinwar और आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम the game of money series के पार्ट 35 को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम कुछ इंडिसिजिव कैंडलस्टिक को देखने वाले हैं। दोस्तों ये ऐसे कैंडलस्टिक होते हैं, ये जब चार्ट पे बनते हैं तो अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है कि मार्केट बुलिश रहेगा कि बेयरिश रहेगा। तो ज़्यादातर यही कैंडलस्टिक रिस्पॉन्सिबल होते हैं हमारे कैपिटल को बर्बाद करने के लिए। तो इन कैंडलस्टिक को पढ़ना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो चलिए आइए आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं 7th Sense यूट्यूब चैनल के साथ में। तो देखिए आइएगा ये कैंडलस्टिक दिखता कैसे है, पहले इनको समझ लेते हैं। देखो ये छोटा सा बॉडी रहता है इसका, रियल बॉडी जो रहता है छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा, 2 से 3 पॉइंट्स का रहता है ये, इतना बड़ा भी नहीं रहता और इतना छोटा भी नहीं, बिल्कुल ना के बराबर, मतलब दिखता तो है बॉडी। और इसका जो ऊपर का और नीचे का विक है, upper shadow and lower shadow, ठीक है, तो इनका जो हाइट है ना वो सेम रहता है। ये देखिए वाई सेंटीमीटर है तो ये भी वाई सेंटीमीटर, ये एक्स सेंटीमीटर है तो ये भी एक्स सेंटीमीटर ही रहेगा। इनका जो ये लेंथ है ये इक्वल रहता है, अपर शाडो लोअर शाडो, और रियल बॉडी इसको रहता है, लेकिन छोटा सा टू टू थ्री पॉइंट्स का वेरी स्मॉल रियल बॉडी रहता है इसका। ओपन और क्लोज में थोड़ा सा गैप जरूर रहता है, ठीक है। तो ऐसा ये बॉडी दिखता है। ये बनने के बाद इसका कलर कोई मैटर नहीं करता, कलर डज नॉट मैटर, चाहे वो ग्रीन बने, चाहे वो रेड बने, चाहे वो बुलिश मार्केट के बाद बने, चाहे वो बेयरिश मार्केट के बाद बने। ये बनने का मतलब होता है कि मार्केट अब आगे क्या रहेगा, फ्यूचर क्या रहेगा, मार्केट में बुलिश कैंडल आएगा कि बेयरिश कैंडल आएगा, ये बताया नहीं जा सकता। और जो लोग फिक्स करके रिस्क लेके इसमें पैसा लगाते हैं और अगर चार्ट उल्टा जाता है तो बहुत सारा कैपिटल बर्बाद हो जाता है दोस्तों। और ऐसे कैंडलस्टिक का नाम होता है स्पिनिंग टॉप कैंडलस्टिक। तो ये स्पिनिंग टॉप वाला कैंडलस्टिक जो है, जो हमें मार्केट में अनुमान लगाने से रोकता है, हम अनुमान नहीं लगा पाते दोस्तों। ऐसा क्यों होता है? देखिए अगर मार्केट में बुलिश ट्रेंड आता होगा तो ये क्यों नहीं पूरा बुलिश बन जाता था ना, ये इसको यहाँ पे गैप छोड़ने का क्या जरूरत था, कोई जरूरत नहीं, ये पूरा बन जाता था, बड़ा वाला ब्लू, अ, ग्रीन कैंडलस्टिक बनता था, है ना, अगर मार्केट बुलिश जाता था। या फिर रेड बनता था तो बड़ा वाला रेड बनता था इसका बॉडी, जबकि हम ये बता सकते हैं कि मार्केट में बियरिशनेस आएगा, सेलर्स लोग बहुत ज्यादा है, लेकिन ना तो यहाँ पे फुल रेड कलर का बॉडी बना है, ना तो फुल ग्रीन कलर का बॉडी बना है, छोटा सा बॉडी बना और ऊपर का लेंथ और नीचे का लेंथ सेम क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो प्रेशर है ऊपर की तरफ से जो प्रेशर आ रहा है नीचे धकेल रहा है उसको, मतलब यहाँ पे कौन आ रहे हैं, बियरिश लोग आ रहे हैं, और यहाँ नीचे से भी नीचे नहीं जाने दे रहा, ये ऊपर की तरफ ढकेल रहा है ना। ऊपर की तरफ ढकेलने का मतलब मार्केट में बुलिश लोग भी आ रहे हैं। तो ये जो है दोनों तरफ से सेम प्रेशर बन रहा है इस पे, है ना। तो ये सेम प्रेशर डिटेक्ट करता है कि मार्केट में सप्लाई और डिमांड सेम है, सेलर्स बायर लोग अभी सेम है, अब थोड़ी देर बाद कौन बढ़ेगा कौन नहीं बढ़ेगा ये तय करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे इक्वल प्रेशर हमें ये कैंडलस्टिक बता रहे हैं। तो यहाँ से डिसाइड करना, अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है कि मार्केट क्या रहेगा। तो इसीलिए इस टाइप के कैंडलस्टिक में हमने पैसा कैसे लगाना है, कैसे शेयर्स को खरीदी करना है या फिर सेल करना है, क्या करना है, ये तो मैं आपको धीरे-धीरे आगे बताऊंगा दोस्तों, ठीक है। अब इसके जैसा ही और एक कैंडलस्टिक होता है जो मार्केट में बनने के बाद में हम अनुमान नहीं लगा पाते कि मार्केट क्या होगा, उसको भी देख लेते हैं। तो ये हो गया हमारा स्पिनिंग टॉप। इसमें कलर कोई मैटर नहीं करता, चाहे रेड हो चाहे ग्रीन हो, लेकिन इसका छोटा सा बॉडी रहता है जिसमें टू टू थ्री पॉइंट्स का अंतर रहता है। जैसे इसका ओपन बन गया मान लो 100 पे, तो क्लोज 103 रहेगा, या फिर यहाँ पे नीचे गिर रहा है तो ये नाइन्टी सेवन रहेगा, सौ नाइन्टी सेवन, या फिर यहाँ पे 100 रहेगा तो इसका क्लोज 103 रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें छोटा सा अंतर होता है, छोटा सा बॉडी और उसके लेंथ जो है इक्वल हाइट्स के होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वाला हम देखेंगे यहाँ पे डोजी करके। देखिए यहाँ पे जो बने हुए हैं ये सारे डोजी के पैटर्न है। डोजी कुछ भी हो सकता है इसमें से, है ना। इसको नो बॉडी होता है, कोई बॉडी नहीं होगा, जो भी आपको दिख रहा है वो ना के बराबर है। इसका ओपन क्लोज सेम होता है, ओपन क्लोज सेम होता है। जैसे पॉइंट्स में डिफरेंट होता है, जैसे मान लो यहाँ पे ओपन 100 है, इसका क्लोज हो जाएगा 99.10 या 25 पे, इसका ओपन अगर 100 है तो ये क्लोज हो जाएगा ये 100.01, 100.5, 100.50, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो ओपन और क्लोज जो है बहुत ही नज़दीक होते हैं, बॉडी बहुत छोटा होता है, नाक के बराबर। यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं है बॉडी, ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से इसका तो बॉडी है ही नहीं, है ना। तो इस तरीके से अलग-अलग जो डोजी पैटर्न बनेंगे तो ये भी मार्केट में इंडिसिजनेस फैलाते हैं दोस्तों, जिससे हम अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है कि मार्केट बुलिश रहेगा कि बियरिश रहेगा। तो ऐसे में हमारा जो कैपिटल है बर्बाद हो सकता है। तो ऐसे कैंडलस्टिक के साथ में हमने ट्रेड कैसे करना है ना, ये हमें देखना है और यही चीज के साथ में आगे बढ़ना है हमारे इस वीडियो का मकसद होगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए इसको बॉडी है क्या, no body and unequal length, इसके लेंथ जो है वो इक्वल रहना जरूरी नहीं है। ये upper shadow lower shadow upper wick lower wick जो है इक्वल साइज के रहना कोई जरूरत नहीं है, मैंडेटरी नहीं है। जो अभी हमने स्पिनिंग टॉप के साथ देखा था उसके upper shadow lower shadow equal होते हैं, लेकिन जहां पे बॉडी बिल्कुल भी नहीं है वहां पे लेंथ अनइक्वल साइज का हो सकता है, ऊपर का बड़ा नीचे का छोटा हो या फिर नीचे का बड़ा ऊपर का छोटा हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये दोजी होता है और इसमें भी कलर कोई मैटर नहीं करता। अगर छोटा सा बॉडी बन भी जाता है तो ये कलर कोई मैटर नहीं करता है, चाहे वो अपर ट्रेंड के बाद बने या फिर यहाँ पे डाउन ट्रेंड के बाद बने।
उसका कोई मैटर नहीं, कलर डज नॉट मैटर, वो हमारे स्पिनिंग टॉप के साथ भी मैटर नहीं करता और यहाँ पे Doji Pattern में भी मैटर नहीं करेगा दोस्तों। और हाँ, इस ट्रेडर्स के साथ में आगे बढ़ने के पहले मैं आपको कुछ बता दूं दोस्तों यहाँ पे हमारे चैनल के बारे में। तो हमारा जो 7th Sense का जो प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप है दोस्तों, इसको आपसे दरखास्त करता हूं कि आज ही ज्वाइन करें, क्योंकि इसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। ये सारे पीडीएफ आपको मिलेंगे पढ़ने के लिए, रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे जो ऑनलाइन चार्ट पे बनेंगे दोस्तों, जिससे आपका आत्मविश्वास बहुत जल्दी बढ़ जाएगा और आप बहुत जल्दी ट्रेडिंग कर सकते हो। यहाँ पे आपको ये रिकॉर्डेड वीडियोस के कोर्सेज कंप्लीट होने के बाद में चार्ट एनालिसिस करना भी सिखाया जाएगा, उसके बाद में इंडिकेटर्स के बारे में भी आपको यहाँ पे वीडियोस मिलेंगे। तो हमारे इस premium life time Telegram membership को आपने आज ही ज्वाइन करना है, क्योंकि थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक ही इसका कॉस्ट थ्री थाउजेंड रुपीज रहेगा दोस्तों। उसके बाद जैसे ही अगस्त चालू हो जाएगा आपको इसका रुपीज जो है फाइव थाउजेंड रुपीज आपको कंट्रीब्यूट करने का पड़ेगा। ये वन टाइम कंट्रीब्यूशन है जिससे आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा दोस्तों, ठीक है। बहुत कम अमाउंट है, तो आपसे दरखास्त है इसे आज ही ज्वाइन करें। और इसे कैसे ज्वाइन करना है तो हमारा ये मोबाइल नंबर यहाँ पे हमने दिया हुआ है eight zero eight seven double three nine six four eight पर ही आपने कंट्रीब्यूशन करना है। एक बार नंबर को दोहरा देता हूँ, eight zero eight seven double three nine six four eight पर। और ये कंट्रीब्यूशन आप कोई भी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन है आपसे कर सकते हो, जैसे जी पे, Google Pay, Phone Pe या फिर Paytm से। जैसे ही आपका कंट्रीब्यूशन हो जाएगा आपको हमारे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल से एक्सेस मिलेगा, जहां पे आपको ये सारी चीज़ें मिलना स्टार्ट होगा दोस्तों। और इसे भी अभी बहुत सारी स्पीड आ जाएगी। ये जो टेलीग्राम चैनल है इस पे आपको ट्रेडिंग करना भी सिखाया जाएगा, सब कुछ सिखाया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे हमारे लोगों में भी हमारा नंबर दिया हुआ है eight zero eight seven double three nine six four eight पर, ठीक है। यही हमारे चैनल का लोगो है। ये लोगो अगर आपको आपके चैनल पे दिख रहा है तो आप सही चैनल पे हो दोस्तों, वरना लोग तो लोगो भी कॉपी कर रहे हैं। और आपका डीमैट अकाउंट जो है, है ना, Zerodha के साथ में आपको खोलना है, क्योंकि हम Zerodha पे पढ़ाते हैं तो हमारा Zerodha रहेगा, आपका Zerodha रहेगा, तो कुछ भी आधा अधूरा नहीं रहेगा दोस्तों। सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगे आपको हमारे इस टेलीग्राम के साथ में। चाहे आप न्यू ट्रेडर हो, चाहे आप ट्रेडिंग करते हो, आपको अनुभव हो, फिर भी आपको यहाँ पे लेवल जीरो से एडवांस लेवल तक का ट्रेडिंग आपको यहाँ पे सिखाया जाएगा दोस्तों। तो कोशिश करिएगा इसे जल्द से जल्द ज्वाइन करें, क्योंकि ये कोर्स अभी बहुत ही जल्द स्पीड अप करने वाला है और फिनिश होने वाला है दोस्तों, ताकि आप लोग ट्रेडिंग स्टार्ट करो। लेकिन ये Zerodha का लिंक जो है मैं यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, उस लिंक से आपने Zerodha का अकाउंट बना लेना है दोस्तों, ठीक है। ये अकाउंट बनाने में दो तीन दिन लग जाते हैं, तो आपने इसे अकाउंट को आज ही बनाना है। चाहे आपका दूसरा अकाउंट हो, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, आप दो से तीन से ज़्यादा अकाउंट बना सकते हो। तो Zerodha से एक अकाउंट आप लोगों ने बना लेना है और हमारे इस टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, पूरा पूरा बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि इस जो अनडिसिजिव कैंडलस्टिक के बारे में और जानने की कोशिश करते हैं और हमारे कैपिटल को बचाएंगे और बढ़ाएंगे भी, ये दोनों चीजें हम कैसे बैलेंस कर सकते हैं उसको भी देखना है।
देखिए मार्केट में बुलिश ट्रेंड होता है, है ना, मार्केट में बुलिश ट्रेंड है, पता चल रहा है बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडलस्टिक बनी है, लेकिन ये क्या देखते हैं हम, यहाँ पे छोटा बॉडी और इक्वल लेंथ का अपर शैडो लोअर शैडो बनाए तो तुरंत पहचान लेना है कि ये बना जो है स्पिनिंग टॉप बना है, और स्पिनिंग टॉप बनने के बाद में आप मार्केट में अनुमान नहीं लगा सकते कि ये बुलिश जाएगा बेरिश जाएगा। खुद को चैलेंज मत करिए, चार्ट को चैलेंज मत करिए, स्पिनिंग टॉप धोखा देता है। आप बोलेंगे बुलिश जाएगा वो शायद बेरिश जाएगा, आप बोलेंगे बेरिश जाएगा वो बुलिश जाएगा, तो कैपिटल यहाँ पे बर्बाद हो रहा है। आप पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट रिस्क ले रहे हो दोस्तों। ये इंडिसिजिव कैंडलस्टिक बना है, इसको समझिएगा, ये आपको बर्बाद करेगा। यहाँ पे आने के बाद में आपको थोड़ा कॉशियस हो जाना है। इस केस में क्या करना है वो हम आपको बताएंगे तुरंत इस वीडियो के बाद में, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल इस चार्ट पे कैसे दिखते हैं ये, हमें क्या करना है वो समझ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छा डाउन ट्रेंड चल रहा है, बड़े-बड़े रेड कैंडलस्टिक बना है, लेकिन देखते क्या है, एक छोटा body equal upper shadow lower shadow length के साथ में बना है। पहचानो इसे, ये स्पिनिंग टॉप बन गया दोस्तों। और इसमें पैसा लगाने की कोशिश मत करना क्योंकि ये बुलिश भी जा सकता है, बेरिश भी जा सकता है। मार्केट में इंडिसिजिवनेस है, सप्लाई डिमांड सेम है, सेलर्स बायर्स लोग इक्वल है, उनमें अभी ये, अ, जो है, अ, झमेला चल रहा है वो सुलझाएगा तभी वो बुलिश या बेरिश जाने का डिसीजन लेगा दोस्तों। अभी ये इंडिसिजिव है, इसमें कोई भी डिसीजन लेना हंड्रेड परसेंट रिस्क लेने के बराबर है दोस्तों। आपका कैपिटल पूरा पूरा रिस्क जोन में रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको ये भी चीज बता दूं कि ये देखिए दो जी के साथ में ये कैसा दिखता है। देखो बुलिश मार्केट है और ये बन गया दो जी, दो जी बना तो इसका मतलब नहीं, ये नहीं निकलता कि ये बुलिश जाएगा कि बेरिश जाएगा, कुछ भी हो सकता है दोस्तों, कुछ भी। Doji is indecisive candlestick pattern. यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा डाउन ट्रेंड और दो जी बना तो फिर भी मार्केट में इंडिसिजिवनेस फैल जाता है, ठीक है। ये दो जी तो बिल्कुल इसको बॉडी है ही नहीं, जीरो के बराबर। यहाँ पे थोड़ी बहुत बॉडी होती है तो वो भी देखिए किस तरह से दिख रहा है आपको, ठीक है। ये चाहे कलर कोई भी हो इसका, ठीक है ना, स्पिनिंग टॉप हो या फिर हमारा दोजी हो, कलर कोई भी हो इसके बॉडी का मैटर नहीं करेगा। ये इंडिसिजिव है तो इंडिसिजिव है, है। इसके बाद में मार्केट क्या रहेगा हम बता नहीं सकते, और जो बता रहे हैं वो पूरे कैपिटल को रिस्क जोन में डाल रहे हैं दोस्तों, ठीक है। ये भी दोजी यहाँ पे बने हैं, इंडिसिजिवनेस है। और एक चीज आपने देखा होगा मार्केट में, गौर किया होगा कि एक से ज्यादा ये स्पिनिंग टॉप और ये दोजी पैटर्न बन जाते, एक से ज्यादा है ना, तो भी मार्केट में क्या होता है, इंडिसिजिवनेस होता है। यहाँ पे भी देखिए डाउन ट्रेंड के बाद में यहाँ पे एक क्लस्टर ऑफ इंडिसिजिवनेस कैंडल्स बना है, ग्रुप बना है इंडिसिजिव कैंडलस्टिक का। यहाँ पे देख सकते हो दोजी है इसमें और स्पिनिंग टॉप भी है अलग-अलग कलर के साथ में। क्या होगा मार्केट में नहीं बता सकते दोस्तों, नहीं बता सकते। यहाँ पे पैसा लगाओगे तो ये गैम्बलिंग के जैसा हो जाएगा, जुगाड़ के जैसा हो जाएगा, इसको समझिएगा। यहाँ पे देखिए एक अच्छा सा अप ट्रेंड पैटर्न है, बुलिश पैटर्न है, लेकिन उसके बाद में एक क्लस्टर ऑफ इंडिसिजिवनेस कैंडल्स बना है। यहाँ पे अलग-अलग टाइप के स्पिनिंग टॉप और ये यहाँ पे दोजी बना है, तो मार्केट में इंडिसिजिवनेस रहता है।
तो ऐसे कैंडलस्टिक बनने के बाद में हमने क्या करना है, हमारा क्या कर्तव्य है इस बार, हमारे कैपिटल को कैसे बचाना भी है और बढ़ाना भी है, दोनों करना है, तो हमें क्या डिसीजन लेना होगा ये मैं तुरंत आपको इसके बाद आने वाले वीडियोस में पार्ट 36 में डिस्कस करूंगा दोस्तों। लेकिन पहले इस पैटर्न को समझे, चार्ट में ये ऐसे दिखते हैं तो इनको समझ जाओगे तो अगला वीडियो में आप क्या करना है वो भी समझ जाओगे दोस्तों। तो ये वीडियो में आपने ये सारी चीज़ों को समझा होगा, इसमें बारे में आपके अंदर अवेयरनेस आ चुका होगा दोस्तों, यही आशा करता हूँ। और अगर ऐसा हुआ है तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना है दोस्तों। आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत ही अहमियत रखती है, प्रेशियस होती है दोस्तों। मैं उसे बार बार पढ़ता हूँ, दिल ही दिल में खुश होता हूँ, मुझे बड़ा आनंद होता है। और इसी बढ़ते आनंद और उत्साह के साथ में मैं नए नए वीडियोस आपके लिए लेकर के आता हूँ। और जो नए ट्रेडर्स लोग हैं उनसे दिल से दरखास्त है, गुजारिश है कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा दोस्तों। इस बेल आइकन को क्लिक करने से होता यह है कि जब भी हमारा वीडियो आता है आपके मोबाइल में एक नोटिफिकेशन या फिर मैसेज जारी होता है, जिसकी वजह से आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होता है और आप यूं ही ट्रेडिंग की दुनिया के नॉलेज में कदम दर कदम आगे बढ़ते रहते हो। और हमारा आपसे वायदा है दोस्तों कि आपको एक बेहतरीन ट्रेडर बना के छोड़ेंगे। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन शानदार वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू.